हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हो? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो welcome back to my channel Hema के इंटरेस्टिंग ब्लॉग। यहाँ पर मैं बनाने जा रही हूँ बटर पनीर मसाला और वो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। काफ़ी लोग बोलते हैं कि हम घर पर ट्राई तो करते हैं बट ऐसी नहीं बनती जैसे कि हम रेस्टोरेंट में खाते हैं। तो आज मैं आपको, आपके साथ वो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मेरे वीडियो के साथ बने रहिए और देखते रहिए, स्किप मत करना। तो चलो तो सिखाती हूँ कैसे कैसे बनाते हैं बटर पनीर मसाला। आप देख सकते हो कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमने लिया है पहले एक पैन और उसमें मैंने डाल दिया बटर। मतलब कि जो ये बटर पनीर मसाला है ये बटर से ही बनती है, तो मैंने यहाँ पर बटर डाला है। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें दो इलायची हरी और दो लौंग। अब हम इन्हें हल्का सा मतलब कि दो सेकंड तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। अब मैंने इसमें डाला है लहसुन, जो कि मैंने बारीक काट लिया था। अब मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्च और अदरक, जो कि मैंने उन्हें भी बारीक चॉप कर लिया है। और यहाँ पर मैंने अदरक और हरी मिर्च डाल दी है। अब मैंने डाल दिया इसमें प्याज, जो कि मैंने दो मतलब कि मीडियम साइज़ प्याज काटी थी, वो मैंने इसमें डाल दी है। अब हम इन्हें मतलब कि ब्राउन होने तक, ज़्यादा नहीं, हल्का सा ब्राउन होने तक भूनेंगे और इन्हें आपको सिम पर भूनना है। अब यहाँ पर हम इन्हें भून लेते हैं। एक बार मेरे तरीके से बना के देखना, आप दो की जगह चार रोटी खाएँगे और बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही ईजी रेसिपी है, फटाफट से बन जाती है। और यहाँ पर प्याज भी भुन चुकी है, मैंने इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं किया है। और अब मैंने डाल दिया टमाटर। यहाँ पे मैंने दो टमाटर काटे थे और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ पाँच पाँच से सात काजू और इन्हें भी मैं इसी में मिक्स कर दूँगी और इन्हें हम अच्छे से ना मतलब कि सिम पर भून लेंगे। अब मैं इसे ढक देती हूँ और पाँच मिनट तक आपको इसे सिम पर मतलब कि अच्छे से जब ये पक जाए ना, तब तक मतलब कि जब तक ये गल जाए तब तक आपको इन्हें पकाना। और मैंने इसे मतलब कि ठंडा होने तक रख दिया है और यहाँ पर मैंने इन्हें पीस भी लिया था। तो अब मैंने क्या करा है कि फिर फ्राई पैन लिया है और उसमें बटर डाला है। अब मैंने इसमें डाल दिए हैं दो तेज पत्ते और दो काली मिर्च। अब हम अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे जो मैंने मतलब कि एक प्याज काटी थी छोटी वाली, वो मैंने इसमें डाल दी है और इसे अच्छे से हम भून लेंगे। जब ये भुन जाएगी तो इसमें हम सारे मसाले डाल देंगे। अब ये भुन चुकी है और अब मैं इसमें डालती हूँ मसाले। मैंने यहाँ पर डाली है हल्दी, आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम इन्हें अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। और यहाँ पर मैंने हल्का सा डाला था पानी और अब इन्हें अब हम इन्हें अच्छे से पका लेते हैं। अब ये पक चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे जो मैंने पहले मतलब कि ग्रेवी तैयार करी थी करी थी, वो मैंने अच्छे से मतलब कि मिक्सी में पीस ली थी और इसका मतलब कि एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया था और अब मैंने इसमें ये डाल दिया है, आप देख सकते हो। अब इसे भी मैंने मतलब कि एक मिनट तक अच्छे से पका लिया था और अब मैं इसमें डाल रही हूँ पनीर। और पनीर मैंने मतलब कि जो पनीर के पीस थे वो मतलब कि मैंने थोड़े मतलब कि बड़े बड़े काटे हैं, जो कि मतलब कि इसमें पनीर के जो पीस हैं वो आपको मतलब कि पतला नहीं करना है। जो पनीर के पीस हैं वो पतले नहीं काटने हैं। मैंने यहाँ पर पनीर के जो पीस थे वो मोटे मोटे काटे हैं। अब मैं इसे पाँच मिनट तक ढककर अच्छे से पकाऊँगी सिम पर। अब आप देख सकते हो ये अच्छे से पक चुका है। अब हम हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे। आपके पास मतलब कि जैसे घर पे मलाई हो या आप मतलब कि क्रीम ला सकते हो तो आप इसमें आप मतलब कि वो क्रीम या मलाई ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक कटोरी में लिए क्रीम और मैंने इसमें ऐड कर दिया और थोड़ी सी मैंने इसमें ऊपर से सर्व करने के लिए डाल दी है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर पनीर Butter Masala बनकर हो गया है रेडी। बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बना है। अब हम इसे परोसेंगे नान या चपाती के साथ। आपको ये रेसिपी कैसी लगी? अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और ये रेसिपी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यहाँ पर मैं कर रही हूँ अपने वीडियो का एंड।